Hello, hi everyone, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे एंड I hope आप सबकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी, right? So in this particular video we will be discussing that whether you should be given you should be giving the prelims 2021 और Not. क्या आपको 2021 का Prelims देना चाहिए या नहीं? बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे हैं, तो एक एक करके प्रो कॉन्स येस नो, ठीक है, सबको एनालाइज करते हैं, राइट? सबको एक एक करके एनालाइज करते हैं। Before that I want to tell you कि अपना जो complete course on PSIR optional है, न्यू बैच, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे, तो वो अपना स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट अक्टूबर से। So we are starting the course from first October, so you are most welcome. Simply आपको thepsirclub app पे जाके रजिस्टर करना है एंड वहाँ पे आप कोर्स के लिए एनरोल कर सकते हैं। अभी एक दो दिन के अंदर कोर्स लाइव हो जाएगा and we will be beginning our journey for 2022 and 2023 on first October, ठीक है। तो फर्स्ट अक्टूबर को हम करेंगे, दो तीन दिन का आपका ओरिएंटेशन सेशन होगा एंड then उसके बाद हम लोग प्रॉपर कोर्स को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फॉर मोर डिटेल्स आप यहाँ पे आ सकते हैं, राइट। तो चलिए हम अपने आज के इस जो पर्टिकुलर टॉपिक है उसको डिस्कस करते हैं। Now should you be giving the prelims, तो पहली चीज़ why you should, यानी क्यों Prelims देना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहली बात देखिए, एक चीज़ को यहाँ पे समझिए, मैं बहुत सारे एस्पिरेंट से इंटरेक्ट कर चुका हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे uh, लोगों जिन्होंने क्वालिफाई किया, जिन्होंने नहीं क्वालिफाई किया एग्जाम, उन सबसे मैंने इंटरेक्ट किया। और एक चीज़ तो है, the journey is very very tiresome, right. Initially क्या होता है, कोई भी चीज़ आप, आप करते हैं तो उसमें मज़ा आता है, राइट। नया चीज़ आप पढ़ते हो, वाओ पॉलिटी पढ़ी, वाओ इकोनॉमी पढ़ी, ऐसे ऐसे, that that is an excitement, right, ठीक है, वो एक्साइटमेंट होता है। बट धीमे धीमे क्या होता है, that fades away, and when that fades away तो सिमिलरली आपके चांसेस भी कम होते हैं। Then aspirants क्या करते हैं, वो विद Attempt सिर्फ अपने Attempt फुलफिल कर रहे हैं, they are giving it just for the sake of giving, वो फॉर्मेलिटी कर रहे हैं, एग्जाम ऐसे नहीं निकलता। तो आप समझिए, जितना आप इस प्रिपरेशन को मोर प्रोलॉन्ग करेंगे ही, उतना ज़्यादा आपका यहाँ पे स्टैमिना, उतनी ज़्यादा आपकी will power, उतनी ज़्यादा आपकी एनर्जी, उतना ज़्यादा आपका फाइनेंसेस इसमें लगेंगे। So if you are ready to do that, if you have a very strong will power, a very strong mind, definitely then आप इसे छोड़ सकते हैं। बट नहीं तो डोंट प्रोलॉन्ग it, right, ठीक है। आ, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि जिन्होंने तैयारी करी है बट उनको लग रहा है यार मैं नहीं देता हूँ। अब जिन्होंने बिल्कुल तैयारी नहीं करी तो भाई क्यों दे रहे हो फिर, तब तो अब कल ही आप स्टार्ट कर रहे हो और आज वीडियो देख रहे हो तो क्यों आप देख रहे हो, ठीक है। I am talking about those जिन्होंने प्रिपरेशन करी है, भली ऑन एंड ऑफ करी है वो भी, राइट, ऑन एंड ऑफ आपने प्रिपरेशन करी है but you are into this, ठीक है। सो जर्नी बहुत ज़्यादा टायरसम होती है, आपको ही पता है। And with times to come क्या होता है, आपके चांसेस डिक्रीज होते हैं। तो yes you should be giving it. Same cheese goes for the career choice. जितना ज़्यादा आप इसको डिले करते हो उतना ज़्यादा आपके क्या होता है, प्रोबेबिलिटी डिक्रीज होती है, right. And then what happens is the career choices for you क्या होता है, विद टाइम्स कम होते जाता है। Then you look for the alternative careers. आपके पास स्किल बिल्डिंग नहीं होती, स्किल्स अच्छी नहीं होती, तो the the market does not reward you जिस टाइप की आपको एक सैलरी, एक पैकेज चाहिए होता है, right, because you don't have the skills, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है कि ये यस, ये उनसे भी रिलेटेड है जो जिनका स्कोर एवरेज आ रहा है टेस्ट सीरीज में एंड वो सोच रहे हैं उनको Prelims देना चाहिए या नहीं। सो मैं तो कहूँगा डेफिनेटली आपको देना चाहिए, राइट। एंड समझो वही लॉजिक की कुछ बच्चे कहते हैं सर हमारे पास बहुत Attempt हम छोड़ देते हैं। समझो विथ, विथ अटेम्प्ट्स आपका वो पैशन, वो जज्बा कम हो रहा है towards the service, towards the exam, right. तो कुछ बच्चे कहते हैं सर हमारा एक Attempt वेस्ट होगा। अरे भाई पाँच Attempt तक आप जिंदा ही नहीं बच रहे, पाँच Attempt देने की आपके पास हिम्मत है तभी आप एक Attempt अपना कंज्यूम करो, ठीक है। बट अगर आपके अंदर नहीं है बिल्कुल हिम्मत तो दे दो भाई, you will get a good feel. And अगर आप अच्छे से लॉजिकली वहाँ दिमाग खोल के करोगे तो एक एवरेज प्रिपरेशन के साथ आपका प्रीलिम भी निकल सकता है। ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा फाड़ होनी चाहिए, उस दिन आपने कुछ कमाल कर सकते हैं, दस पंद्रह बीस नंबर ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, right. So even a person who is scoring eighty odd marks वहाँ पे वन ट्वेंटी भी ला सकता है। I have seen many people, I have seen many people, right. In fact एक मेरा स्टूडेंट है, उसने अभी इंटरव्यू भी दिया है एंड वो कोचिंग की टेस्ट सीरीज बहुत ही लिमिटेड सॉल्व करता है, हार्डली तीन चार टेस्ट, एंड उसका प्री निकलता है। वो मेजरली प्रीवियस क्वेश्चन वगैरह को सॉल्व करता है, right, and he has developed दो स्किल्स, तो उससे वो करता है। तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, you should be giving it. तो ये मैंने आपको सफिशिएंट रीजंस बता दिए, फाइनेंशियली, इमोशनली, साइकोलॉजिकली, राइट, सारा कुछ हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। Don't prolong the preparation, give the exam, ठीक है, गिव द एग्जाम, क्योंकि आपके पास छः Attempt हैं मैं मानता हूँ, बट आप छः Attempt देने लायक नहीं बचोगे। मतलब आई एम टॉकिंग अबाउट बिल्कुल जोश के साथ, बिल्कुल अच्छे प्रिपरेशन के साथ, ठीक है। छः Attempt देना मतलब Attempt मीन्स एग्जाम निकालना। एक होता है Attempt मतलब सिर्फ हाँ भाई बैठ के पेपर में, वो चीज़ नहीं है। एग्जाम निकालना है तो आप दो, ठीक है, डन। तो ये हो गया यस। अब बात करते हैं when should you not be giving the exam, ठीक है। एक ही केस है, when you are absolutely sure that this is what I want, ठीक है, this is what I want, तो सर मैं अपना Attempt वेस्ट नहीं करूंगा, वो बेवकूफ़ी है। क्योंकि हो सकता है किसी Attempt में आपकी रैंक कम आ जाए, but still you will be requiring कि यार हो सकता है आई आर एस मिल जाए, या हो सकता है कोई आपको कोई ग्रेड बी सर्विस मिल जाए, then you would be wanting कि सर एक Attempt होता तो मैं सर्विस के साथ भी दे सकता था, हाँ है ना, तो ये भी होता है। So save your Attempt. Secondly, if age is on your side, बहुत सारे आप में से स्टूडेंट्स हुआ just twenty one, twenty two, they are going to give the first Attempt, just college से निकल रहे हैं and they want to try it out, ठीक है, but they are absolutely sure कि दिस इज योर थिंग, तो भाई फर्स्ट Attempt को बचा के रखो। क्यों? क्योंकि first Attempt is the most passionate Attempt, ठीक है। फर्स्ट Attempt जब भी आपकी लाइफ में फर्स्ट टाइम कुछ होता है ना, आप हमेशा उस चीज़ को याद रखते हो, राइट। फर्स्ट फ्रेंड कौन बना था, राइट, फर्स्ट टाइम जब आप स्कूल गए थे, ठीक है, फर्स्ट टाइम आपने मतलब लेटर से कुछ भी आपने खे, खे, कोई गेम खेला होगा, तो फर्स्ट अपने फर्स्ट को सब आप याद करते हो, and that is the most you can say passionate thing, right. तो फर्स्ट Attempt जब आप देते हो, किसी एग्जाम की तैयारी करते हो, तो that is the most you can say, uh, बहुत ही अच्छा Attempt होता है, राइट। तो उसको हमेशा से रोक के रखना चाहिए। तो if age is on your side, let's say you are twenty one, twenty two के हो, तो अभी आपके पास थर्टी तक, थर्टी टू तक का टाइम है, तो रोक लो, राइट, ऐसा कुछ नहीं है। सेकेंडली, If the finance is also on your side, right. हो सकता है बहुत सारे आप में से स्टूडेंट्स हैं वो are financially well off secure, if you are into job वगैरह तो रोक सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि आपके पास at the end of the day एक जॉब है, एक अच्छी सैलरी है जो आ रही है, ठीक है। तो कोई भाई नहीं, इस बार नहीं हो पाई उतनी प्रिपरेशन तो रोक लो, नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट जैसे ही आपका वो हो जाए नेक्स्ट टाइम की तैयारी करो, 22 की करो। एंड वैसे भी 21, 22 में आपसे 5-6 महीने का गैप रह गया है, जहाँ 10 अक्टूबर को पेपर हुआ उसके बाद वो 2 जून को दोबारा हो रहा है, 2-3 जून जब भी हो रहा है, राइट। एंड जनवरी से आप दोबारा प्री की कर रहे हो, क्योंकि pre is not that easy, तो 4-5 महीने बाद आप दोबारा प्री की कर रहे हो, तो प्री की तो तैयारी करते ही रहो, राइट, ठीक है। फर्स्ट Attempt वालों को हमने बात कर ली। And if you are absolutely sure about this, if age is on your side, then you should be waiting for it, right? And जो लोग भी 22 का, 21 का Attempt स्किप कर रहे हैं, start preparing for 22 from now onwards. अपने ऑप्शनल को कवर करो, मेंस का कवर करो, राइट, एथिक्स वगैरह जो भी मिसिंग है उस चीज़ को आप करो, स्पेसिफिकली टिल दिसंबर। दिसंबर तक आप लोग मेंस की तैयारी करो। For the rest of those who are giving, तो वो तो दे ही रहे हैं। सो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि कब आपको देना चाहिए और कब आपको नहीं देना चाहिए, राइट। नहीं देने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ है, if you are absolutely sure about this और आप ये Attempt दोगे ही दोगे, ठीक है, age is on your side, you are financially well off secure, आपके पास एक जॉब है, स्टेबिलिटी है, मीन्स इन द सेंस आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी है, ये चीज़ याद रखना, द वर्ड इज स्टेबिलिटी। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, ऐसा नहीं है, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, दे आर वर्किंग एस्पिरेंट्स, ठीक है, they are already into government job, ठीक है। गर्ल जो मेरी स्टूडेंट है, she is into some I think Kerala, and वो कहीं साइंस के कोई डिपार्टमेंट में काफ़ी अच्छी ए ग्रेड पोस्ट है उसकी, 52 ग्रेड, ग्रेड पे उसे मिल रही है, ठीक है। तो उसने अब 22 के लिए तैयारी स्टार्ट कर रही है, ठीक है। तो अब उसने कोर्स में एनरोल करा है, लास्ट जो अगस्त वाला जो बैच था उसमें एनरोल करा है, तो बता रही थी वो, तो मैंने कहा ठीक है यार, if stability is on your side, if, if you can say everything is fine in your life, emotionally आप वेल और स्टेबल हो, तो आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो, राइट। बट इफ, इफ कुछ डेंजर लग रहा है, then you should be giving it. Okay, then thank you so much guys. अगर आप लोग को समझ में आया होगा, right, so please do tell your friends about this video, this channel, and thank you so much guys, please do share it, and मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। And also do tell what do you want to, uh, me to tell you of the next video, तो नेक्स्ट वीडियो हम उस पर बनाएंगे। तो मैंने दोनों चीज़ को डिस्कस कर लिया है कि अगर आपके कम मार्क्स आ रहे हैं तो क्या करना चाहिए, एंड सेकेंडली, uh, कि should you be giving this exam और Not, राइट। 2021 वाला देना चाहिए या नहीं। सी सैट के लिए बोला तो सी सैट के लिए भी मैंने स्ट्रैटेजी बता दी। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।